हलो एव्रिवान गडियूनिंग सबसे पहले पूरी विश्व को ईद की बहुत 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 मुबारगबाद अल्ला ताला करें ये ईद हम सब की जिन्दगी में खुशियां भर भर के लाएं हमारे जिन्दगी में रंग भरें और हम हिंदू और मुशलमान लोगों के बीच जो प्यार है जो हमारा एक दूसरे की उपर विश्वास है ये हमेंसा बना रहे और हम और ही और ज्यादा और भी ज्यादा करीब आए और हमारे बीच ये जो एक प्यार है भायों वाला बहनों वाला ये हमेंसा बना रहे So, I wish you all a very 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 happy Eid Eid Mubarak once again So, हाँ, इस Eid के खास मोके पे आप लोग भी शोच रहे होंगे कि यह वीडियो स्पेशली मेरे फैंस के लिए है जिन्होंने मुझे बनाया जो मुझे पे विश्वास करते हैं और जिनको मेरे पे विश्वास था बोलके जिन्होंने मेरे लिए दुआएं मांगी और जिन्होंने मुझे बहुत ज्यादा सपोर्ट किया मेरे हिंदुस्तानी लोग साथी जितने भी लोग बाहर से मुझे जिन्होंने भी सपोर्ट किया मेरे लिए दुआएं मांगी उनके लिए है देखिए दो-चार दिन से जो भी आप लोग फेस्बुक पे पढ़ रहे हो मेरी फोटोज के नीचे काफ़ी शारे नेगटिव कॉमेंट्स आए पहली बात मैं एक टाइटल होल्डर हूँ चाहे लोग कुछ भी करें चाहे लोग कुछ भी बोलें और मैं पूरी हिंदुस्तानी पूरी हिंदुबर्व के लोग पूरे विश्व में जो भी मुझे देखते हैं मैं उनसे पूछना चाहते हूँ जो लोगने अने मेरी विडियो के नीचे मैंने बस इतना बोला था कि पकिस्तान में भी हिंदी बोलते हैं लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो हिंदुस्तानी हो और हमारी यहां भी लोग उर्दु बोलते हैं इंफेक्ट मैं खुद उर्दु की क्लासेश ले रही हूँ तो इसका मतलब ये थोड़ी हुआ कि हम पकिस्तानी हैं तो इस चीज को कॉंट्रिवर्सी बना कर नेपाल के क जाकर मुझे बहुत गुश्चा आया क्योंकि खुन तो भारतिया हैं देखिए और कोई भी हमारे देश को हमारी मात्री भूमी को गालियां बखता है तो हमें बरदास्ट नहीं होता है कुछ भी जातो कोई असामी हो कोई बंगाल से हो कोई अरुनाचल से हो चाहे कोई उस चीज के प्रतुदतर में मैंने लिखा था पहली भात आप लोगने मेरे फोेटौस के नीचे देखा होगा धोती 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 लिखते हैं लोग अप सभी को मैं बता दूं मेरे जितने भी हंदुस्थानी लोग है भारतियो योग मतलब होता है ये नेपाली लोग जितने हमारा national custom किया है धोती तो गोती प्रीफर करते हैं धोती पहनते लोगों को लगता है पूरे इंडिया में धोती पहनते इसलिए ये लोग गाली के तूर पे धोती बुलाते है अप सभी को मैं चाहें बता रही हूं बुसरी चीज दूसरी ची हैं जैसी हम भी हो पहले कुछ भी हो चाहे हम बंगाली हो नेसामी हो और zaj Puis Director अज भी जब एक सरदार किसी के लिए लड़ता है तो पूरी हिंदुस्तान उसके पीछे लग जाती है आज भी एक इंडिया में किशी को कुछ होता है तो चाहे हो हिंदू हो या मुशलमान हो हम सारे हिंदुस्तानी एक साथ मिलकर एक होकर लड़ते हैं चाहे हो आतंगवादियों का समश्या हो या फिर कोई भी हमारे देश पे आ जाए तो हम वो हिंदुस्तानी है और मैं वो हिंदुस्तान की बेटी हूँ तो मैं वला कैसे से थी अपने देश की बेजनी थी जैसे मैं अस्ट्रेलिया की करती हूँ, इंग्लेंड की वीश्वा में जितने भी देश है, क्योंकि हमारा संग्विदान, हमारा देश हमें इस चीज का इजाज़त नहीं देता, किसी का भी मजाग उड़ाएं, तो जब उन लोगोंने बोला था कि धोती, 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 तो मै कोई भी भारतिया मुझे बोल दे, कि सीमा शुबेदी, तुमने भारत को प्यार करके गलत किया, तो जो भी शजा मेरे लिए होगा, मैं उसको भूगतने के लिए तयार हूँ, दूसरी बात, नेपाल की हम बहुत ज्यादा इज्ज़त करते हैं, नेपाल में लोग जो अभी फाइट कर रहे हैं, पॉलिटी के लिए, उन्हें अपनी शंगविदान के लिए जो फाइट करना पड़ रहा है, एक भाईया ने मेसेज किया, मुझे, यूटूब में मुझे मिला, मेरे प्यार टीम ने मुझे यो मेसेज दिखाई, मैं उनको बताना चाहूंगी, भाईया बहना, भहुत सारे लोगों ने यूटूब में वीडियो दाला, हलाकि मेरे पास इतना समय भी नहीं है, कि मैं आप लोगों का वीडियो देख पा हूँ, लेकिन मैं एक चीज आपको बताना चाहती हूँ, कि आप लोग जो इतना बोल रहे हो, कि कैसे बोल दिया शीमा ने, क हिंदुस्तानी होता ना, और मेरे हिंदुस्तान से पहली बात मेरे भारत से हमारे भारत माता के शंतान ऐसा कुछ करता नहीं है, और आज देखा आप लोगों ने, मुझे गर्व है मेरे भारत ये लोगों पे कि उन्होंने एक भी, एक भी गंदा कॉमेंट नहीं कि आप लो और क्यों धोती की बात करते हैं हमें घमंडे धोती पहनने पर हमें घमंडे भारतिय होने पर हमारे महंदाश करम चाद गांदी महात्मा गांदी जी ने भी धोती पहना था हमारा नेशनल गश्टियों में हमें घर वे तो भायों और बहनों नेपाली भायों और बहनों मेरे प पिक्चार में उसका face को edit करके लगाना, उसके बाप के बारे में गंदा गाली बाकना, उसकी मा के बारे में गंदा गाली बाकना, यह कहा का नियाए है। के लिए दोर खा मुझे लगा ये मेरा जिमयदारी है मेरी मातरी भाषा के लिए बोलना मेरा जिमयदारी है लकिन ये थाम substitute शोर में वाज करती है मैं अपने भारत के लिए कुछ भी शोंगे तो इसलिए आपके हमें भी माअब जोगे अभी एक लड़की की प्लीज कुछ भी गंदा कॉमेंट मत करिएगा क्योंकि हम भारतियों की यही एक पहचान है कि हम किसी को गंदा या गलत नहीं बोलते और हमें दुख है, हमें दर्द है नेपाल में जो भी हो रहा है शंग्विदान को लेकर या आप लोग भी भाईया मुझे याद नहीं उनका नाम स्पेशले मैंने उनको थैंक्यू कहा है उन्होंने जो भी कहा मुझे बहुत अच्छा लगा थैंक्यू वेरी मुच दाई गर्ब होता है आप जैसे नेपालियों को देखके और पूरे विश्व में जितने भी नेपाली है आप सभी को मेरा यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग मुझे जवाब जरूर दीजिएगा कि एक गोर्खा होने के साथ साथ मैं जिस देश में जन्मी जिस देश की मिट्टी मुझे पहचानती है जिस देश की मिट्टी से मुझे प्यार है अगर मैं इस देश के लिए बुड़ा नहीं सुन पाई तो इसमें मेरा भला कहां गलत में भला कहां गलत हूँ तो ये वीडियोस बनाने से पहले ये तुनिया भर के जो कॉमेंट करते हो एक लड़की की फोटो के नीचे फ्लीज थोड़ा तमीज सिखाएं अपने लोगों को और मेरे हिंदुस्तानी मेरे भारतिय लोगों ने किसी नीवी आप लोगों को कुछ भी नहीं बोला हाला कि एक सरदार शोपे भारी ये तो आप जानते होंगे लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे ना ही हम ऐसा करते हैं यही तो इंडिया की खासिया थे अती थी देवो भवाकिम बोलते हमें तो मैंने नेपाल के लिए ना कुछ गलत बोला फिर अभी फिर से बोलना चाहूंगी नेपाल से मेरा कोई दुष्मनी नहीं है और हाँ आप लोग बोल रहे थे कि पहले बोलती थी मेरे साथ खांदा नेपाल को नहीं जानता है और अभी बोलती है नेपाल गई थी मैं एज टूरिस्ट नेपाल गई थी कल भी मुझे टूर करने का मन हुआ जरूर जाऊंगी ये बत सच है मेरे परिवार में से मैं पहली सदश्य हूँ जो नेपाल टूर करने गई थी और दूसरी बात मैंने कहा था अगर मुझे मैं एक आर्टिस्ट हूँ मुझे अच्छा अमोंट मिला तो मैं पकिस्तान भी जाऊंगी पकिस्तान ही नहीं अस्ट्रेलिया, यूके, इंग्लेंड कहीं पे भी एक आर्टिस्ट को एक एक्टर, आर्टिस्ट जो भी कहे उसका काम ही होता है हमारे हमारा देश कर्म ही धर्म हमारे महंदाश करमचाद गांदी ने एक चीज बोला है कर्म ही हमारा धर्म है तो हमारा देश ही हमें ये सिखाता है कि कर्म पूजा है हम अपने काम पे विश्वास रखते हैं अपने टालेंट पे विश्वास रखते हैं आज हम लोग उन्हें भी खुब मेहनत करा है तब जाके हम आज यहां पे हैं तो केवल पाकिस्तान ही नहीं, अगर कोई भी कंट्री हमें एफोर्ट कर पाया, और उन्हें हमारा टालेंट अच्छा लगा, और वहां से हमें कुछ भी अच्छा ओफर आया, तो हम जाना जरूर पसंद करेंगे, और पाकिस्तान से हमारी कोई दुश्मनी नहीं, वहां के आर आटिस्ट का कोई धर्म नहीं होता, और इंडियन जो हम भारतिये लोग हैं, हमें हमेसा यही सिख्छा दिया जाता है, कि अपने कर्मू पे विश्वास रखो, महा भारत से लेकर, हम जितने भी पुडाने पुस्तके पड़े, दुश्मनी का हमेसा हार ही हुआ है, दुश्म हमेसा, रामायन से लेकर, महा भारत से लेकर, कोड़ब, कोड़ब और पंड़ब, पंड़ब पांच, कोड़ब 99, लेकिन आखिर में जीत पंड़ब की ही हुई थी, यह मेथट हम अपने जिंदगी में भी अपलाई करते हैं, इसलिए जो लोग मेरे फोटोज के नीचे, बह हो ज्यादा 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 गंदा कमेंट लिख रहे हैं, उन सभी को, मैं यही कहना चाहूंगी, कि एक बार अपनी मा और बेहन को जरूर देखें, मुहे बोलके आप कुछ भी नहीं बोल सकते, एक लड़की को आप बोल रहे हो, तेरा रेप करूंगा, how dare you, और यह सब सारे लोग कहां गए, जो कमेंट वीडियो बना का भाल, आप आल मैं ऐसा बोल रहे थे, यह कहां मज़े अभी, एक लड़की की उपर तुमारे जगारे में होती न, चाहे कोई भी हो, चाहे एक पकिस्तानी ओरत के लिए को ऐसे कमेंट कर दे, मैं देखूंगी, और मैंने हम हमेशा बोला नेपाली, भासा, गोर्खा जात के लिए आज नहीं, कल नहीं, कभी भी, अगर मुझे मैं शोश हुआ कि मेरी जरूरत है तो मैं हमेशा खड़ी रहोंगी, तुम कैसे भूल गए कि मैं भी एक गोर्खा की बेटी हो, तुम लोग कैसे भूल सकते हो यह चीज, तुम लोग इतना गंदा बात कैसे बोल सकते हो किसी लड़की के लिए, हम तो सोच भी, हम भारतिया तो ना ना ना, क्रिमिनेल के लिए भी ऐसा यूज ना करे, किसी प्रोस के लिए भी ऐसा ना बोले यार, सबका अपना अपना काम होता है, यह तो हम इंडियन्स की खाशि भगवार ना करे कल यह वीडियो कोई शर्दार देखे ना, तब पता चलेगा धोती कोन है, और असली मर्द कोन है, असली मर्द बनते हो ना, ओरत की इजज़त करना सीखो, खमंडे मुझे अपने इंडियन मर्दूं पे, खमंडे मुझे अपने भारतिय लोगों पे, किसी ओरत की बेज़ेतिक बिल्कुल नहीं करते हैं, तुम बोलते हो ना, भारत में गरीबी है, गरीबी हर जगा है, नेपाल भी एक बहुत गरीब राष्ट्रा है, राष्ट्रक लेकर बात नहीं करने का, नेपाल की हम उतना इज़त करते हैं, नेपाली भासा, नेपाली कल्चा कि हम आज भी इज़त करते हैं, future में भी करेंगे, हमें नेपाल से कोई भी problem नहीं है, हमें problem है, ये छोटी शोच वाले लोगों से, मेरी request है, आप जितने भी नेपाली भासी लोग है, इस चीज़ को देखिए और मुझे बताइए, कि मैंने अगर अपने देश के खिलाब सुन किसने हग दिया, सबसे पहले, मुझे कुछ भी बोलो, मेरे देश को गाली देने का, मेरे देश के प्रधानमंत्री को गाली देने का, आप लोगों को किसने हग दिया, मैंने क्या गलत बोला, मैंने जो बच्वन से देखा है, मैंने जो अपनी सोसाइटी से सीखा है, मैंने यही बोला और दूसरी बात कोई कोई स्टूपिट लोगों ने एश्या इंटरनाशनल वालों को मिसेस इंडिया वालों को भी मेसेज किया है पहली बात मेरी जो टाइटल है ना वो साइड में रखो आज भी मैं सीमा सुबेदी दिन रात मेहनत करके इस मेहनत के बदोलत पर ख लोगों को पर्शनली हट क्या है तब जाके बोलिए तब आपका हग बनता है थोड़ा सा नेपाली लोग यहां के काम करते हैं बोलने में आपको इतना गुशार है आपने तो शड़े या मेरे देश को मेरे भारत के बारे में बुरा बोला अब बोलिए हमें कितना दर्द हो इसलिए इस चीज को याद रखिएगा आगे से किसी भी इंडियन के बारे में आरे तुम लोग के बिना हमारा कुछ नहीं होता हमारे बिना तुम्हारा कुछ नहीं होता भाई-भाई बनके मिलके रहो ना किसने मना किया है हम तो आज भी नेपाल किया पाकिस्तान की इज़त क कि मा को मा बोलूगी ये मेरी बेवकुफी होगी कि नहीं हर एक भारतिया मुझे इस चीज का जबाब दीजिएगा आज अगर में मेरे भारत माता का नाम नहीं लेके में पडोशी राज्य का जए बंगलादेश जए नेपाल जए पाकिस्तान बोलू तु क्या होगा में अपन आप लोग अगर मेरी बातों से किसी का भी दिल दुखा हो तो मैं चमा चाहूंगी लेकिन मेरी भाबनाओं को इजद करिए और मेरे फोटोज के नीचे ये जो गंदे-गंदे चीजें आप कर रहे हैं ना सनी लियन का फोटो बोडी लगा के मेरा फोटो लगा के ऊपर कोई गोट चाना question कोई जूते सीमा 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 सुवेधी ने कभी माफि नहीं मागा माफी माइखना कोई भडी भात नहीं है हमारा भारत या संस्कृत हैं अगर गल्ती करते दुनिया के सामने बोल सकते हैं वो अधिकार हमें दिया है अगर मैंने इंडिया का कोई भी रूल को प्रेक किया है तो मैं अपने भारतिया लोगों से अपील करूंगी कि प्लीस आप लोग बोले कुछ भी जो भी मेरे लिए जिसकी भी में हगदार हूँ वो जरूर और बोलेगा लेकिन कोई भी मेरी भारत मा के लिए घूच बोलेगा, 가격 मैंने इंटेनने पर्ली नेपाल में में कि मृ대त में और चुम्त ऑफ़ गोलेगा, कि किसी भी लड़की के बारे में गंदा बोले सरे आम तेरा रेप करूंगा आप जानते हैं कितने बड़ी बात बोली आपने अज डेली इनुवर्सिटी बैंगलोर में देखिए हर एक जगा नेपाल के स्टुडेंट है हम उनकी उतना ही इज़त करते हैं अज मेरी इंड़स् पता भी है दुनिया के नजर में आप लोगों को क्या शावित कर सकता है पुरी दुनिया जानती है मेरे भारत बास यह जानते हैं सीमा सुवेदी केसी और अपने देश से कितना प्यार करती है लेकिन आप लोगों को कोई हक नहीं बनता आम शोरी किसी को रंडी या किसी के के लिए गंदा कमिंट करने का आगे से ध्यान रखिएगा आपने पालि भासी है गोर्खा है कि एक प्रियल गोर्खा लोगों की इसज्ध करता है एक प्रोषिटूट की इस आता है कि यह हम विश्वास कर सकते हैं जिनको हम अपना सबसे करीबी बना सकते हैं जिनको हम सबसे ज्यादा जिनके पास हम सबसे ज्यादा सुरक्षित में शुष करते हैं सीमा शुवेदी किया हजार सीमा शुवेदी पैदा होंगी इस भारत भुमी में जो भी हो सबसे पहले में एक भारत यह हूँ नोट और ली मी पूरे भारत में रहने वाले जितने भी जात के लोग हैं और भारत एक धर्म निरपेक्षरास्ट्र है मैंने आज इद मुबारक बोला मेरे मुशलमान भायों को तो आपने उसके नीचे भी बोला मुशलमानों को गाली दिया आप लोगों का हिम्मत कैसे हुआ मेरे मुशलमान भायों को गाली देने की इतना अधिकार आप लोगों को किस ने दिया मेरे मुशलमान भायूने आपका कुछ नहीं भी गाडाए जरा संहल के बात करिएगा नेपाल में भी बड़े ब्यापारी इंडिया से हैं इंडिया में भी लोग छोटे बड़े हर काम करते हैं लेकिन इसका मतलब यह थोड़ी है धोती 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 इतना धोती से प्रॉब्ल हुआ मुझे देखके कि कितना जद करते हैं अपने देश को कितना प्यार करते हैं उनका भी मूह था वो भी मेरे लिए गंदा बोल सकते थे पर उन्होंने कुछ भी नहीं बोला हेट्षव टु यू बड़ी आप सही में एक अच्छे इंसान हो मुझे गर्भ होता है आप गुर्खा पर आप सही में डिजर्ब करते हो गुर्खा कहलाने के लिए इसलिए अगली बार अगली बार किसी भी लड़की की फोटू के नीचे गंदा कमेंट करने से पहले सो बार सोचिएगा खुकरी चलानी हमें भी आती है और अगर फिर से ऐसी कमेंट्स आई या ऐसा हरकत किया गया तो मुझे लीगेली एक्षन लेना पड़ेगा Thank you very much, wish you all a very very happy Eid once again और आप सब सही रहें, खुश रहें, दुश्रों को भी खुशी से रहने दे अपने आसपास की जगा को साफ शुद्रा रखे और हमेशा अच्छा सोचें, सच्चाई का साथ दे जैहिंद